फार्म ट्रेक लेकर आया है त्योहार धमा का अब ट्रेक्टर खरीदी पर पाए एक सुनिश्चित उफार किसानों के लिए फार्म ट्रेक ट्रेक्टर बना अभी तक का नम्मर बन ट्रेक्टर तो देर किस बात की ट्रेक्टर खरीदने के लिए अभी संपर्क करें भूपंदर पड़रिया चोरानवे पच्चीस निन्यानवे निन्यानवे बीस हमारा पता है पड़रिया टेक्टर से सोरूम चांदपर रोड रहली सागर मद्धिप्रदेश उसे क्या परेशा आनी थी कोई नहीं जानता ना पलिस ना पड़ास बाले ना रिस्तेदान ना हम ना आप आखिर क्यां उसने अपने दो मासूम बच्चों की परवाय किये बेना खुद को मौत के गले लगा लिया यह बड़ा सवाल है लेकिन अपने आपको मौत के हबाले करके उसने जो खुद को सजा दी है इस बात को सुनकर हर एक का दिल से हम जी हाँ यह दिल को दहलाने बाली बारदार मद्द प्रदेश के सागर जिले के गड़ा कोटा छेत्र के वदेपरा गाउं से जुड़ी है जहां पर एक महिला ने खुद को चार दीबारी में बंद करके जोलन सील पदार्त डाल का राग के हबाले कर लिया और आत्म हत्या कर ली आत्म हत्या की जानकारी खंगाले में अब गड़ा कोटा थाने की पुलिस जोरों से लग गई है जानकारी कहती है कि महिला ने अपने ही घर में आग लगा ली है लोगों को इसकी जैसे ही जानकारी लगी तो पूरे गढ़ों में एक अफरा तफरी का माहौल फैल गया लोग के नाग पर काबू नहीं पाया गया गटना की जानकारी जैसे ही गड़ा कोटा थाने की पुलिस को दी गए तो पुलिस थाने की कुर्सी से उठकर गटना इस ता लोगों पहुची उसके पहले महिला बुरी तरह जल गई थी और उसने अपना दम तोड़ दिया था जब यह पूरी गटना हुई तब बताया जा रहा है कि महिला का पती अपनी बेहन के घर गया हुआ था वह इसलिए कि भाई दोच पर उसकी बेहन उसकी कलाई पर धागा बान सके दो बच्चों को छोड़कर इस दुनिया से जाने बाली महिला का आत्म हत्या करने का कारणा भी साप नहीं हो पाया है अम महिला ने आत्म हत्या क्यां की यही एक बहुत बड़ा सबाल है और इस सबाल का खुलासा गड़ा कोटा थाने की पुलिस महिला के अंत्यम संस्कार हो जाने के बात पता करेगी रभी सौनी खबार एक्सप्रेस निउज गड़ा को कि अधर करने का मामला सामने आया है कि अधी आतम हत्यकन्य का ज्याग है पुलिस में मर्ग पणजी उच्भाओ ये सब्सक्राइब करें जाकर आग लगाई है तो अभी उस पर जाक चल रही है जो भी तत्य सामने आगे तो तत्य सब्सक्राइब